श्री गनेशाय नमहा नमस्कार दोस्तों ये राशीफल चंद्र राशी पर आधारित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उथार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्थिति ले कर आती है और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज चाया बूरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंद्रमा का आप की लिए किस तरह के परिनाम ला रहे है दोस्तों आज चंद्रमा की स्थिती आपकी कुंडली में बहुत बड़िया रहेगी आज चंद्रमा आपकी लिो counting में भागय स्थान में है यानि नॉव स्थान मे रहेंगे इस वज़े से चंद्रमा का आप पर सकारात्मक परिणाम दिखेगा इस दिन आप शांत रहोगे स्थीर रहोगे उर्जावान रहोगे और आपको दिन भर प्रसंदता की अनुभुती रहेगी ये दिन आपके लिए अपने परिवार जनों के साथ किसी तूर पर या क कोई परसंदल टूर भी आप अरेंज करते हैं तो आपके लिए ये समय बहुत बढ़िया रहेगा लेकिन इस समय में आपको समय की कमी रह सकती है हो सकता है यात्रा के लिए या कई जाने का प्लान तो हो लेकिन आप समय ना निकाल पाए ये संभावना भी बनी हुई है अग काम आप आसानी से कर पाओगे स्टूडंस के लिए भी ये दिन कापी अच्छा रहने वाला है स्टूडंस को अच्छे समाचार इस समय में मिल सकते हैं स्टूडंस को अपनी मेहनत का पूरा फल मिलने की संभावना बनी हुई है बिजनेस करने वालों के लिए भी आज का दिन अच्छे रिजल्स मिलेंगे करीब करीब सारी चीजे आपके हिसाब से होती हुई दिखाई दे रही है भविश में अगर आपको कोई नया व्यापार शुरु करना है तो उसकी प्लानिंग कर सकते है नया व्यापार इस समय में शुरु करने की योग भी बन रहे हैं इसलिए डट कर मेहनत करे, सब कुछ मेहनत से मिलता है, कामों से मिलता है, भाग्य के भरो से बैटने वालों को कभी कुछ भी नहीं मिलता, लेकिन मेहनत का फल अवश्य मिलता है, इसलिए प्रयास करना हमारे हाथ में है, आप प्रयास जरूर करे, आगे दिन अच्छे है, इस समय में आ लव लाइफ के लिए दिन बहुत अच्छा रहेगा, समय थोड़ा बीजी चल रहा है, फिर भी साथ वक्त गुजारने के लिए समय अच्छा है, पार्टर के साथ कोई जगडा या मनमुटाव है, तो वो इस समय में दूर हो सकता है, पॉजिटिव सोच रखकर जीवन में आग जन दूरने की कोशिश जरूर करें, इस समय में आप जीवन में आगे बढ़े, भागे भी आपको पूरी तरह से साथ देही रहा है, अगर स्वास्त की बात करते हैं, तो इस दिन आपका स्वास्त भी अच्छा रहेगा, स्वास्त के लिए दिन पूरी तरह से सकारतनक है, मा भी आपको आराम इस समय में मिल सकता है इस दिन पीले रंग का इस्तिमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और इस दिन तीन आंग आपके लिए लकी साबित हो सकता है दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है कभी कभी हमारी परसनल कुडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परेणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्गदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे नमस्कार दोस्तो व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति की जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारो तरफ एक अजीब सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मकता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते है दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी बाहर से आती है कही भी जूते चपल फेक देते है कही पर भी उतार देते है, कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते या चपल डायरेक्ली उतार देते है, दोस्तो ध्यान रखे, जूते चपल हमेशा साप सुत्रे रखे, और उनको उनकी जगे पर रखे, उनके लिए एक स्थान बनाए, उस स्था रही है, तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी, साथ ही दोस्तो एक और बात है, जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है, हमारे घर के चप के उपर, जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है, उन्हें हम घर क चप के उपर रख देते हैं, ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चप के उपर कबार जमा दिखता है, जी हाँ, जो चीजे हमें लगता है, आगे जाके हमारे काम में आ सकती है, वो हम घर के उपर रख देते हैं, लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती, हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप रखें क्लीन रखें साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेश ही मुश्किल है साथी दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे-फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला इत्यादी तो आप इन साम दोब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़ में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूड़ा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिल्कुल भी शुब नहीं है जी हां वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना जाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते हैं तरक्की ला सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्षमी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाएं इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद